दोस्तों नमस्कार, मैं सौखी लाल रजक आज बहुत ही एक प्यारा वीडियो लेकर के आया हूँ दोस्तों। दोस्तों आज का हमारा जो सब्जेक्ट है, आज का हमारा जो टॉपिक है वो अहंकार को लेकर के है। देखिए कि दोस्तों अहंकारी व्यक्ति का ना बहुत जल्दी अंत होता है, सही बात है। अहंकार व्यक्ति को खुद खा जाता है और किसी एक सब्जेक्ट पे यदि आप अहंकार हैं, एक सब्जेक्ट पे बहुत ज़्यादा ज्ञाता हैं, इसका मतलब ये नहीं कि सर्वज्ञाता है। दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों एक स्टोरी के माध्यम से आप आज का सेशन स्टार्ट करेंगे। एक बहुत अच्छा, बहुत बड़ा पढ़ा लिखा व्यक्ति रहता है, उसको कहीं सफ़र में जाना रहता है और उस अपने अपने मंजिल में पहुंचने के लिए उसको जो है एक नदी पार करना होता है। नाव के माध्यम से उसको जो है वो नदी पार करना होता है। नाव में सवार हो जाता है, नाविक उसको ले जाते रहता है, ले जाते रहता है नाव पे। अचानक से बीच में वो एक सवाल करने लगता है, वो व्यक्ति रहता है, क्या तुम्हें व्याकरण आता है? वो नाविक बोलता है, नहीं आता मुझे व्याकरण। फिर से कुछ दूर जाता है, फिर से एक सवाल करने लगता है, क्या तुम्हें इंग्लिश आती है? वो बोलता है, नहीं आता मुझे। क्या तुम्हें जो है इतिहास भूगोल का ज्ञान है? वो बोलता है, नाविक जो है नहीं आता भैया मुझे। बहुत गुस्से में हो जाता है नाविक जो है। इतना ही होता है कि कुछ समय पश्चात जो है घोर बदली आ जाता है, बिजली कड़कने लगता है, बारिश होने की दिखने लगता है आसार और उछाल आने लगता है उस नदी पे। ऐसा लगता है दोस्तों चक्रवात आने वाला है। तब वो जो है नाविक जो है वो बोलता है कि क्या तुम्हें जो है तैरना भी आता है? क्या तुम्हें तैरना भी आता है? वो बोलता है मुझे नहीं आता। तो नाविक एक ही चीज़ बोलता है कि तुम अपने व्याकरण को बुलाओ, अपने को आपको बचाने के लिए, अपने इतिहास भूगोल को बुलाओ बचाने के लिए, अपने उस अंग्रेजी को बुलाओ बचाने के लिए। ऐसा बोल करके वो जो नाविक रहता है वो कूद जाता है नदी में और जो है तैरते हुए वो किनारे में पहुंच जाता है और वो व्यक्ति जो रहता है वो डूब जाता है। कहीं ना कहीं दोस्तों इस स्टोरी से हमको ये सीखने को मिलता है कि कभी भी अपने किसी भी एक ज्ञान के ऊपर घमंड नहीं होना चाहिए, क्योंकि घमंड का बहुत जल्दी अंत होता है। अहंकार व्यक्ति बहुत जल्दी जो है अपने ख़त्म हो जाता है। आप बहुत सारी स्टोरी सुने होंगे, रावण, कंस अहंकार में चले गए। दोस्तों इस कहानी से आपको जो है क्या सीखने को मिला, ज़रूर जो है दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों इसी तरीके से आप प्यार बनाए रखिए दोस्तों, इस प्यार के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज के बस इतना ही दोस्तों, आगे बहुत जल्दी फिर से एक नया वीडियो लेकर आने वाला हूँ। तब तक के लिए thank you दोस्तों।